Himachal Pradesh के अधिकांश क्षेत्रों में बीते कई दिनों से बारिश का दौर जारी है। इसी बीच मौसम विभाग के 2 दिन के अलर्ट के साथ ही फिर से बारिश का क्रम शुरू हो गया है। ऊंचाई वाले स्थानों पर हल्की बर्फबारी, जबकि मध्यम एवं निचले क्षेत्रों में लगातार हो रही बारिश से तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। एकाएक हुई ठंड ने बागवानों की चिंता भी बढ़ा दी है। चौपाल की बात करें तो बीती आधी रात से लगातार मूसलाधार बारिश से जनजीवन प्रभावित हुआ है। विशेष तौर पर मध्यम एवं निचले क्षेत्रों में सेब के पौधों में फ्लावरिंग का पीक दौर चला हुआ है। ठंड अधिक होने के कारण फ्लावरिंग प्रभावित हो रही है, जिससे अब बागवानों की चिंता भी मौसम विभाग के अलर्ट के साथ बढ़ती जा रही है। पिछले साल की बात की जाए तो अभी तक 80 से 90% फ्लावरिंग पौधों में हो चुकी थी, लेकिन इस बार मार्च के महीने में पड़ी ठंड ने फ्लावरिंग को प्रभावित कर दिया है। हालांकि अप्रैल महीने में भी बारिश और ठंड का ये दौर जारी रहा तो सेब की फसल पर संकट के बादल छा सकते हैं। चौपाल के साथ साथ सोलन, राजगढ़ जैसी कई जगहों में बारिश का दौर जारी है। तापमान लगातार गिर रहा है और गिरते तापमान से लोगों का जनजीवन अस्त व्यस्त हो रहा है। आम काम करने में भी परेशानियों का सामना लोगों को करना पड़ रहा है। और वहीं मौसम विभाग का कहना है कि बारिश का ये दौर अभी कुछ दिन जारी रह सकता है।